Welcome back to our YouTube channel story telling with Bani and Poojan. और आज हम आपके लिए Collar Bomb नाम की एक फिल्म की कहानी लेकर आए हैं जो कि एक क्राइम थ्रिलर है। ये फिल्म 9 जुलाई 2021 को हॉटस्टार पर रिलीज हुई है और इस फिल्म को 5.7 रेटिंग मिले हैं आउट ऑफ 10। ये फिल्म कोई ज़्यादा हाई बजट फिल्म नहीं है, लेकिन फिर भी इस फिल्म को काफ़ी ज़्यादा तारीफ मिल रही है और यही एक वजह है कि हम आपके लिए इस फिल्म की कहानी और उसका रिव्यू लेकर आए हैं। इस कहानी की शुरुआत हिमाचल प्रदेश मनाली से होती है, जहां Manoj Hesi नाम का एक सुपर कॉप अपने बेटे अक्षय से बात कर रहा है। अक्षय सेंट्रल पब्लिक स्कूल में पढ़ता है, लेकिन फिर भी उसके पिता उसका स्कूल सेंट जॉर्ज में चेंज करवा रहे हैं और अक्षय को इस बात पर गुस्सा आ रहा है कि उसके पिता उसे खुद से दूर करते जा रहे हैं। अक्षय ड्राइव कर रहा था और दोनों ही इस बात पर बहस कर रहे थे कि देखते ही देखते अक्षय के हाथों एक पक्षी जुजुराना का कत्ल हो जाता है। दोनों ही गाड़ी से बाहर आते हैं, जहां अक्षय बुरी तरह से डर जाता है। मनोज अपने बेटे को शांत करते हुए कहता है कि इसमें उसकी कोई भी गलती नहीं थी, लेकिन इस जगह को देखकर मनोज को कुछ याद आता है और वो चलना शुरू करता है। चलते चलते वो दोनों एक रिस्ट्रिक्टेड साइट के पास पहुंच जाते हैं जो कि एक झोंपड़ी है। उस झोंपड़ी के बारे में बताते हुए मनोज अपने बेटे अक्षय से ये कहता है कि अगर उस रोज उसके पिता टाइम पर नहीं पहुंचते तो शायद इस आग की वजह से पूरा हिमाचल जल जाता। इसके बाद वो दोनों सेंट जॉर्ज स्कूल पहुंचते हैं, जहां पर नेहा नाम की एक लड़की की शोक सभा है। नेहा की मौत पर शोक जताने के बाद लोग Manoj Hesi को सम्मान प्रदान करते हैं। वो कहते हैं कि Manoj Hesi एक सुपर कॉप हैं और इस शहर की रक्षा करने में उनका सबसे बड़ा हाथ है। नेहा के माता-पिता जब मनोज को सम्मानित होता हुआ देखते हैं तो वो वहां से गुस्से में बाहर चले जाते हैं। सब कुछ बहुत अच्छे से चल रहा था कि तभी रतन नेगी नाम का एक एक्स असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर वहां आकर तमाशा करना शुरू कर देता है। वो मनोज को बहुत बुरी तरह से बेइज्जत करता है और उसे कहता है कि नेहा की मौत का सिर्फ वही जिम्मेदार है और अगर इस केस को Manoj Hesi और रतन नेगी की जगह कोई और police officer इन्वेस्टिगेट कर रहा होता तो शायद नेहा आज जिंदा होती। इसके बाद ऐसा कुछ होता है जिसकी कल्पना शायद किसी ने भी नहीं की थी। शोएब अली नाम का एक लड़का स्कूल के कैंपस में आता है और उस स्कूल को हाईजैक कर लेता है। वो सबको ये कहकर डराता है कि उसके गले में एक Collar Bomb है और अगर किसी ने भी यहाँ से हिलने की कोशिश की तो वो अपने आप को उड़ा देगा और साथ में सबको जान से मार देगा। वो एक एक करके सब लोगों के फ़ोन तोड़ देता है और स्कूल में लगे हुए माइक को ऑन करने के लिए कहता है। और ऐसा होता हुआ देखकर एक औरत आगे आती है जो कि उस स्कूल की मेड है। माइक ऑन करने के बाद जब उस औरत को ये लगता है कि अली का ध्यान भटका हुआ है तो वो पेपर वेट उठाकर उस पर हमला करने की कोशिश करती है, लेकिन उसी वक्त अली पीछे पलट जाता है और उस औरत पर गोली से वार करता है। उस गोली की वजह से उसकी मौत तो नहीं होती, लेकिन उसकी बाजू पर एक जख्म बन जाता है। इसके बाद अली अपनी जेब से एक डायरी निकालता है और माइक पर एक मैसेज पढ़ता है। क्योंकि उस माइक से जुड़े हुए स्पीकर स्कूल में हर जगह लगे हुए हैं, इसीलिए सब लोगों को ये बात सुनाई देती है। वो बच्चों के माता-पिता से ये कहता है कि अगर वो लोग अपने बच्चों को जिंदा देखना चाहते हैं तो माता या पिता में से किसी एक को अपनी जान की कुर्बानी देकर अपने बच्चे को बचाना होगा, और अगर वो लोग ऐसा नहीं करते हैं तो अली एक एक करके सब बच्चों को मार देगा।
जहां एक तरफ सबके सब बच्चे अपने माता पिता का मुंह काला कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ एक लोकल पॉलिटिशियन सिचुएशन का पूरा फायदा उठा रहा है। अली जब बच्चों के हाथों उनके माता पिता के मुंह काले करवाता है तो उसके बाद वो बच्चों को वहां रखकर माता पिता को बाहर भेज देता है। वो उस डायरी के पेज पलटता है जहां पर कि उसके लिए अगली इंस्ट्रक्शन लिखी है। वो Manoj Hesi को अपने पास बुलाता है और उसे एक ब्लूटूथ हेडफोन देता है। वो उसे कहता है कि उसके पास सिर्फ 60 मिनट का वक्त है। अली की गर्दन में जो Collar Bomb है उसमें चार बत्तियां लगी हैं। हर एक बत्ती जो कि लाल रंग की है वो सही कोड दबाने पर हरी हो जाएगी और हर एक बत्ती को हरा करने के लिए उसे एक टास्क करना होगा। अगर वो किसी भी टास्क को नहीं कर पाता है तो उसकी वजह से सारे के सारे लोगों की मौत हो जाएगी। वो उसे कहता है कि चार बत्तियों में से एक बत्ती पर कोड लग चुका है और इसीलिए वो हरी है, लेकिन बाकी की तीन बत्तियों के लिए उसे तीन टास्क करने होंगे। वो मनोज के बेटे अक्षय को अपने पास ही रख लेता है ताकि मनोज को कंट्रोल करना आसान हो। साथ ही मनोज को बाहर भेजने से पहले वो उसके हाथ पर एक कट लगा देता है ताकि सबको ये लगे कि मनोज अली से झगड़ा करके बाहर आया है। क्योंकि पुलिस वालों ने स्कूल की बिजली काट दी थी, इसीलिए अली अपनी बात सबसे कह नहीं पा रहा था। लेकिन जैसे ही मनोज बाहर आता है वो सबसे पहले स्कूल की बिजली चालू करवाता है। जैसे ही स्कूल की बिजली शुरू होती है अली सबसे बात करना शुरू करता है। वो अपनी कुछ मांगे रखता है, जैसे कि कोई भी बिजली काटकर उसकी आवाज़ दबाने की कोशिश नहीं करेगा और ना ही कोई यहाँ से मीडिया को बाहर भेजेगा, ताकि बाहर की एक्टिविटी पर नज़र रखी जा सके। इसीलिए वो बच्चों को खिड़कियों पर तैनात कर देता है और वो सबसे कहता है कि अगर किसी ने किसी भी तरह की होशियारी दिखाने की कोशिश की तो वो एक एक करके इन बच्चों को शूट कर देगा। सुमित्रा को अली के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाती है और वो उस जगह पर जाती है जहां अली काम किया करता था। जब सुमित्रा बरकत अली के ढाबे पर पहुंचती है तो वो देखती है कि वो लोकल पॉलिटिशियन लोगों को भड़काकर बरकत अली को जान से मरवा रहा है। बरकत अली की दुकान में आग लगी देखकर सुमित्रा उस आग में कूद जाती है और बरकत अली को बाहर ले आती है। जब वो पॉलिटिशियन सुमित्रा को ऐसा करने से रोकता है तो सुमित्रा उससे पूछती है कि आखिर आपको इस इंसिडेंट के बारे में कैसे पता चला, क्योंकि वो स्कूल के कैंपस में पुलिस के पहुंचने के ठीक 10 मिनट बाद पहुंच गए थे और ऐसा तभी हो सकता है जब उन्हें इस इंसिडेंट के बारे में पहले से जानकारी हो। सुमित्रा जब उनका फोन चेक करती है तो वहां उसे प्राइवेट नंबर से आई हुई एक कॉल मिलती है जो कि इस इंसिडेंट से ठीक आधा घंटा पहले आई थी। मनोज अब अपना पहला टास्क पूरा करने के लिए मिस्टर एंड मिसेस फर्नांडिस के घर जाता है। वो मिसेस फर्नांडिस को पानी लाने के लिए कहता है और मिस्टर फर्नांडिस से अकेले में बात करता है। लेकिन जैसे ही मिसेस फर्नांडिस उस कमरे में जाती हैं जहां पर मनोज और उसके पति हैं, तो वो ये देखकर हैरान हो जाती है कि मनोज ने उसके पति को चेयर से बांधा हुआ है। असल में मिस्टर फर्नांडिस अपने बेटे मैथ्यू को बहुत बुरी तरह से मारा करते थे और इस बारे में उनकी बीवी सारा फर्नांडिस को भी पता था। अली का पहला टास्क ये था कि सारा फर्नांडिस अपने ही हाथों से अपने पति को जान से मार डाले, क्योंकि जो कुछ भी वो अपने बेटे के साथ कर रहा था वो बिल्कुल भी सही नहीं था। मनोज अब सामने वाले आईने को तोड़कर एक कांच का टुकड़ा उठाता है और उसे सारा के हाथ में देता है। वो सारा से कहता है कि अगर उन्हें अपने बेटे मैथ्यू को बचाना है तो उन्हें अपने पति के हाथों की दोनों नसें काटनी होंगी।
पहले तो सारा ऐसा करने से बिल्कुल इनकार कर देती है, लेकिन जब वो मैथ्यू को वीडियो कॉल पर देखती है तो वो कांच का टुकड़ा उठाकर अपने पति को जान से मार देती है। पहला टास्क खत्म होने के साथ अली को मैथ्यू को छोड़ना था, लेकिन वो मैथ्यू को छोड़ने की जगह मनोज के बेटे अक्षय को छोड़ता है और इसी के साथ वो उसे उसका दूसरा टास्क असाइन करता है। लेकिन अब मनोज को ये लगता है कि उसका बेटा अक्षय छूट चुका है और इसीलिए उसे दूसरा टास्क करने की कोई ज़रूरत नहीं। जब वो अली को दूसरे टास्क के लिए इनकार करता है तो अली उसे एक वीडियो भेजता है और वो वीडियो देखने के बाद मनोज बहुत ही बुरी तरह से डर जाता है। मनोज अब दूसरा टास्क पूरा करने के लिए सारा को भी अपने साथ ले जाता है। जब वो ड्राइव कर रहा था तो वो सारा से पूछता है कि जो कुछ भी मैथ्यू के साथ हो रहा था उस बारे में किस किस को पता था। सारा को पहले तो कुछ याद नहीं आता, लेकिन फिर वो मनोज को बताती है कि एक महीना पहले स्कूल में एक मेडिकल कैंप हुआ था और उस मेडिकल कैंप के दौरान मैथ्यू का फुल बॉडी चेकअप हुआ था और इसीलिए हो सकता है कि डॉक्टर ने वो चोटों के निशान देख लिए हों। दूसरी तरफ सुमित्रा भी बरकत अली से बात करती है और ये समझने की कोशिश करती है कि आखिरकार अली ने ऐसा किया क्यों। बरकत अली सुमित्रा को बताते हैं कि अली एक बहुत ही भोला भाला लड़का था और उन्होंने उसे काम पर रखने से पहले उसके सारे डॉक्यूमेंट्स चेक किए थे। पिछली रात उसने डॉक्टर गुप्ता के यहाँ अपनी लास्ट डिलीवरी की थी और उस डिलीवरी के बाद उन्होंने उसे देखा तक नहीं है। सुमित्रा अब डॉक्टर गुप्ता की क्लिनिक जाती है ताकि वो उनसे बात कर सके, लेकिन वो जैसे ही वहां पहुंचती है वो देखती है कि मनोज पहले से ही डॉक्टर गुप्ता के साथ है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि स्कूल में एक महीना पहले जो मेडिकल कैंप हुआ था उसमें और कोई नहीं बल्कि डॉक्टर गुप्ता ही थे। किसी ने डॉक्टर गुप्ता को बहुत बुरी तरह से लटकाया है और उनके शरीर से खून की एक एक बूंद निकाल ली है। खून की कमी और जहर की वजह से उनकी मौत हो जाती है, लेकिन वो मरने से पहले मनोज को बताते हैं कि उन्होंने मैथ्यू के बारे में रीटा नाम की एक औरत को बताया था। सारा के पति की मर्डर वाली वीडियो को सब लोगों ने देख लिया है, इसीलिए सबके सब लोग Manoj Hesi को ढूंढ रहे हैं। सुमित्रा जैसे ही मनोज को डॉक्टर गुप्ता की क्लिनिक में देखती है वो पुलिस को बुला लेती है और ना चाहते हुए भी मनोज को उसे वहां बांध कर जाना पड़ता है। आईआरएस को स्कूल कैंपस तक पहुंचने के लिए एक घंटा लगता है, लेकिन अब वो स्कूल में आ चुके हैं और वो पूरे ऑपरेशन का कंट्रोल अपने हाथों में ले लेते हैं। आईआरएस के कुछ लोग टनल के जरिए स्कूल में जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन आधे ही रास्ते में उन पर एक जहरीली गैस का हमला होता है। सब लोगों को वापस आना पड़ता है और उनमें से दो ऑफिसर्स की वहीं पर मौत हो जाती है। अली ये जानता है कि आईआरएस के लोगों ने स्कूल के अंदर आने की कोशिश की है और इसीलिए वो नव्या नाम की एक लड़की को गोली मारकर खिड़की से नीचे फेंक देता है। सारा और मनोज अब एक दूसरे से अलग हो जाते हैं क्योंकि मनोज को अपने दूसरे टास्क पर जाना है और इसी दौरान पुलिस वालों को गुप्ता की लाश मिल जाती है और वो सुमित्रा को भी वहां से छुड़ा लेते हैं। मनोज को अब रीटा नाम की एक औरत की कॉल आती है जो कि इस पूरे ऑपरेशन की हैंडलर है। वो उसे कहती है कि उसका दूसरा टास्क ये है कि उसे रतन नेगी को लेकर माया जाल जाना है। उसे रतन नेगी को थिएटर के बीचों बीच एक कुर्सी से बांधना है। उसके सामने उसके घर की एक सीसीटीवी फुटेज दिखाई जाएगी जहां उसकी ही आंखों के सामने उसके माता-पिता की मौत होगी।
यहाँ मनोज का काम ये था कि रतन ये वीडियो पूरी की पूरी देखे और अगर रतन गलती से भी बीच में उठ जाता है तो स्कूल में बैठे हुए बच्चों को जान से मार दिया जाएगा। मनोज सुमित्रा को कॉल करता है। वो उसे कहता है कि उसे उससे कुछ बहुत ही अर्जेंट बात करनी है और इसीलिए वो उसे मिलने के लिए बुलाता है। सुमित्रा मनोज से मिलने तो आती है, लेकिन वो अपने साथ साथ उसके बेटे अक्षय को भी लेकर आती है। अक्षय अपने पिता को बहुत ही नफरत भरी नजरों से देखता है और उससे कहता है कि अली ने उसे सब बता दिया है। सुमित्रा अपने साथ नेहा की केस फाइल भी लाई है और उस फाइल को वो मनोज की तरफ फेंकती है। वो उससे कहती है कि स्कूल में जो कुछ भी हो रहा है वो नेहा के केस से जुड़ा हुआ है, क्योंकि नेहा की पोस्टमार्टम रिपोर्ट पर जिस डॉक्टर के सिग्नेचर थे वो और किसी के नहीं बल्कि डॉक्टर गुप्ता के थे। मनोज अब सुमित्रा और अक्षय से बात करना शुरू करता है और इसके बाद हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है। नेहा जब स्कूल से गायब हुई तो चार दिन तक पुलिस उसे ढूंढ नहीं पाई और उसकी दोस्त नव्या ने पुलिस को यह बयान दिया था कि उन दोनों के साथ किसी ने ज़बरदस्ती करने की कोशिश की थी। इसमें नव्या तो किसी तरह से बचकर भाग गई, लेकिन नेहा के बारे में किसी को कुछ पता नहीं चला। ये केस दिन प्रतिदिन बहुत बड़ा बनता जा रहा था, जो कि मनोज के करियर पर एक दाग जैसा था। फिर एक रोज मनोज और रतन जब जंगल में नेहा को ढूंढ रहे थे तो वहां उन्हें गुना नाम का एक लड़का मिला। उन दोनों को ही देखकर वो वहां से भागने लगा और इसी बात को लेकर उन दोनों को उस पर शक हुआ। जब मनोज ने उसे पकड़कर उससे बात करने की कोशिश की और उससे ये पूछा कि लड़की कहाँ पर है, तो उसने कुछ बड़बड़ाते हुए कहा कि राजकुमारी तो ज़मीन के नीचे है और वो गहरी नींद में सो रही है। ऐसा सुनते ही मनोज को गुस्सा आ जाता है और उसे लगता है कि उसने नेहा को जान से मार दिया है। वो उसे बड़ी ही बेरहमी से मारने लगता है और मारते मारते उसकी पीठ में कील चुभ जाती है। गुना की वहीं पर मौत हो जाती है और साथ ही मनोज को अपना क्रिमिनल भी मिल जाता है। मनोज उस लड़के को शूट करता है, साथ ही रतन को कहकर खुद को भी गोली मरवा लेता है। ऐसा करने के बाद वो अपनी एक परफेक्ट स्टोरी बनाते हैं और उसी लड़के को मर्डरर साबित कर देते हैं। जब गुना की फोटो नव्या को दिखाई जाती है तो नव्या उस लड़के को पहचानते हुए ये कहती है कि ये वही लड़का है जिसने उन दोनों के साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की थी। लेकिन इस सब में दुख की बात ये थी कि नेहा की मौत उसकी बॉडी मिलने के दो घंटे पहले ही हुई थी। यानी कि जब मनोज इस केस को क्लोज करने में लगा हुआ था तो नेहा अपनी आखिरी सांसें ले रही थी और कहीं ना कहीं उसे बचाया जा सकता था। मनोज अब अपने बेटे अक्षय से बात करता है और उसे ये समझाने की कोशिश करता है कि उसका गिल्ट ही एक रीज़न था कि वो उसे अपने आप से दूर कर रहा था। रीटा मनोज को उसका तीसरा टास्क देती है। वो उसे कहती है कि स्कूल के अंदर जाकर उसे अली को बचाना है। अपने तीसरे टास्क को पूरा करने के लिए मनोज सुमित्रा की मदद लेता है। वो उसके सर पर पिस्तौल तान देता है और उसका सहारा लेकर स्कूल के अंदर पहुंच जाता है। जैसे ही मनोज स्कूल के अंदर पहुंचता है, अली को उसका चौथा कोड मिल जाता है। वो उस चौथे कोड को बॉम्ब पर लगाता है और उस बॉम्ब को अपने गले से अलग कर कर वहां से भाग जाता है। लेकिन जैसे ही अली स्कूल से भागने की कोशिश करता है, आईआरएस वाले उस पर गोलियां चला देते हैं और वो वहीं पर मर जाता है। जैसे ही आईआरएस ऑफिसर स्कूल के अंदर आने की कोशिश करते हैं, वैसे ही रीटा सुमित्रा के साथ साथ आईआरएस ऑफिसर्स पर भी गोलियां चलाती हैं।
और रीटा और कोई नहीं बल्कि वही स्कूलमेट है जिसे फिल्म की स्टार्टिंग में गोली लगी थी। अब वो सुमित्रा के गले में वही Collar Bomb पहनाती है और मनोज को वहां से लेकर वहां से निकल जाती है। वो लोग एक टनल की तरफ जाते हैं जहां सुमित्रा मनोज को बताती है कि उसने अपने बेटे को बचाने के लिए अपने पति को जान से मार दिया था, लेकिन ऐसा होने के बाद पुलिस उसे जेल में ले गई और उसका 10 साल का बेटा वहीं पर अकेला रह गया। वो प्रॉस्टिट्यूट्स के बीच में रहा, वहीं पर पला बढ़ा और कहीं ना कहीं उन्होंने उसे भी प्रॉस्टिट्यूशन के धंधे में लगा दिया था। लेकिन फिर बहुत सालों बाद उसने अपने बेटे को ढूंढा और उसने ये सोचा कि वो उसके साथ एक नई ज़िंदगी शुरू करेगी। इसी नई दुनिया को शुरू करने के लिए वो उस दुनिया को छोड़कर यहाँ हिमाचल आई थी। वहाँ जंगल के बीचों बीच उन दोनों को वो टूटा फूटा घर मिला जो उनकी दुनिया थी। लेकिन फिर एक रोज़ जब वो घर वापस आई तो उसने देखा कि मनोज उसके बेटे को जान से मार रहा है और वही वो इंसान थी जिसने वो वीडियो भी शूट की थी। उसके बाद उसने सेंट जॉर्ज में इंटरव्यू दिया और अपने आसपास के लोगों को नोटिस करना शुरू किया। उसने देखा कि आसपास बहुत सी बुराइयां हैं और इन सब बुराइयों को उसे ठीक करना है। अब वो दोनों ही उस टनल के आखिरी छोर तक पहुंच जाते हैं और ये टनल उन्हें उस जगह पर लेकर जाता है जहां से सारे शहर को पानी सप्लाई होता है। रीटा मनोज से उसका फ़ोन ले लेती है और उसकी उस वीडियो को अपलोड पर लगा देती है। वो उसे कहती है कि उसका फाइनल टास्क ये है कि उसे रीटा को जान से मारना है। लेकिन जब मनोज रीटा के चेहरे को ध्यान से देखता है तो वो देखता है कि उसके चेहरे पर वही लाइंस हैं जो कि डॉक्टर गुप्ता के चेहरे पर थी, यानी कि रीटा ने अपने आप को वही जहर दिया है जो कि उसने डॉक्टर गुप्ता को दिया था। इसीलिए मनोज अगर उसे शूट करता तो उसकी लाश पानी में गिरती और इस पानी के जरिए पूरे शहर में वो जहर फैल जाता। रीटा उस वीडियो को अपलोड पर लगाकर फ़ोन दूर फेंक देती है और साथ ही वो खुद पानी में कूद जाती है। वो उसे कहती है कि उसके पास अब दो रास्ते हैं, या तो वो अपना सम्मान बचा सकता है या फिर इस पूरे शहर को। और एज यूजुअल हमारा हीरो पानी में कूदता है और रीटा को पानी से निकालता है। लेकिन इसके साथ ही वो वीडियो सब लोगों के फ़ोन में पहुंच जाती है और इस पूरी एम्बेरसमेंट का सामना अक्षय को करना पड़ता है। सुमित्रा भी सारे बच्चों को बचाने के लिए खिड़की से बाहर कूद जाती है, लेकिन थोड़ी देर बाद आईआरएस ये कंफर्म करता है कि वो बॉम्ब नकली था। और इस फिल्म के आखिर में हमें ये दिखाया जाता है कि आखिर में नेहा की मौत हुई कैसे थी। नेहा और नव्या एक ही लड़के को पसंद किया करते थे और इसी बात को लेकर उस दिन जंगल में उन दोनों का झगड़ा भी हुआ था। नव्या ने ही नेहा को कुएं में धक्का दिया था, लेकिन उसने पुलिस वालों को सब झूठी कहानी सुनाई थी। अपने किए गुनाहों के लिए Manoj Hesi को जेल हो जाती है और इसी के साथ हमारी कहानी खत्म हो जाती है। इस फिल्म के बारे में जो मुझे सबसे कमाल की बात लगी वो इस फिल्म की कहानी, इस फिल्म का कैमरा वर्क और इस फिल्म की लोकेशंस थी। साथ ही कहानी को इतना टू द पॉइंट और इतना क्रिस्प रखा गया था कि आपको फिल्म देखते वक्त एक वक्त के लिए भी बोरियत महसूस नहीं होगी। और इस फिल्म के बारे में जो मुझे सबसे बकवास बात लगी वो ये थी कि लोगों ने हिमाचली एक्सेंट के साथ बहुत से एक्सपेरिमेंट्स किए हैं। जैसे कि अगर आप Asha Negi को बोलते हुए सुनोगे तो आपको ये लगेगा कि उनका एक्सेंट हरियाणवी है। Thank you so very much. I hope कि आपको ये कहानी पसंद आई हो। Thank you and stay tuned.